तो फाइनल दोस्तों, आप सभी को जिस वीडियो का इंतजार था, जिस वीडियो को आप सभी के बहुत से कमेंट आ रहे थे, फाइनल वीडियो आ चुकी है। जहाँ तो इस वीडियो में हम बात करने वाले कक्षा ग्यारहवीं के विषय पशुपालन का आपका अभी जो दोपहर दो बजे से आपका जो त्रैमासिक का जो पेपर होने वाला है, उसमें आपको प्रश्न छः से बीस तक, छः से बीस तक तो आपको कौन से क्वेश्चन पढ़ के जाना है, मतलब दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर के लिए कौन कौन से क्वेश्चन पढ़ के जाना है, उसकी कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इससे पहले मैं आपको प्रश्न एक से पाँच तक के क्वेश्चन, मतलब आपके जो बत्तीस नंबर के ऑब्जेक्टिव है, बत्तीस नंबर के जो ऑब्जेक्टिव है पहले कवर करा चुका हूँ। अगर आपने वीडियो को नहीं देखा तो उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जल्दी जाइए और वहाँ पर आप देख लीजिएगा कि आपको बत्तीस नंबर की तैयारी कैसे करना है, ठीक है। इस वीडियो में हम छः से बीस तक के क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो में आज तक बनेगा। और वीडियो को अभी तक आपने अपने दोस्तों से शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर प्रेस करिए, जिससे आप त्रैमासिक के बाद अर्धवार्षिक, वार्षिक, मतलब इलेवंथ की पूरी तरह से तैयारी कर सके, ठीक है। तो आइए मैं आपको यहाँ पर वो क्वेश्चन बताता हूँ जो कि आपको दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर के लिए पढ़कर और पाँच नंबर के लिए पढ़कर जाना है, ठीक है। के लिए तो यहाँ पर आपको सबसे पहला क्वेश्चन, यहाँ पर अगर यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा तो आपका जो चैप्टर है, यहाँ पर इस चैप्टर में से पहला क्वेश्चन आपको तैयार करना है, गाय के बाहरी जननांगों के नाम लिखिए। पिछले साल आपका जो 2022 में जो त्रैमासिक का जो पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्या क्वेश्चन पूछा गया था? गाय के बाहरी जन अंगों के नाम लिखे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे कि गाय के बाहरी जन अंगों के रूप में अयन, थन, भग आदि उपस्थित होते हैं। एक बार पढ़ोगे, क्या एक बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। गाय के बाहरी जननांगों के रूप में अयन, थन, भग आदि उपस्थित होते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन ये वाला भी एक बार पढ़ लेना है, गाय के अगले पैर की किन्हीं चार भागों के नाम, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कंद, भुजा, अग्रभुजा, कोहनी, घुटना, टखना, खुरी, गुमछी आदि। तो एक बार पढ़ोगे याद हो जाएगा, ठीक है। अब इसको याद करने की जो जरूरत ही नहीं है, एक बार पढ़ते जाओगे, आप यहाँ पर वीडियो को देखते जाओ और पढ़ते जाओगे, और एक बार फिर बाद में वीडियो को रोक के आप यहाँ पर नोट भी कर सकते हो, वीडियो को रोक के आप यहाँ पर नोट कर सकते हो, जिससे कि आपको बाद में फिर वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़े। अब यहाँ पर कोई बच्चा मतलब स्क्रीनशॉट लेना चाहता है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, लेकिन यहाँ पर जो बच्चा नोट करेगा वो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। अगर आप नोट करोगे तो फिर आपको दोबारा फ़ोन के पास नहीं आओगे, क्योंकि यहाँ पर बच्चे फ़ोन चलाते मतलब स्क्रीनशॉट पढ़ने आते हैं और कब स्क्रीनशॉट से वो Instagram पर पहुँच जाते पता नहीं चलता, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार करना है, एक अच्छे बैल के कोई दो गुण, ठीक है। यहाँ पर आठ गुण बता रहा हूँ, उसमें से टोटल दो गुण याद करना है। और ये क्वेश्चन भी पिछले साल त्रैमासिक परीक्षा में पूछा गया था। क्या पूछा था? एक अच्छे बैल के दो गुण लिखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहला गुण क्या है, शरीर मध्यम काठी का और सुडौल और गठीला होना, ठीक है। दूसरा छोटे और मोटे सींग होना, और यहाँ पर बहुत सारे दे चुका है, जैसे कि पाँव सीधा होना, तेज चाल वाला होना। आपको जो जो अच्छे गुण लगे वो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, भारत में पाली जाने वाली भैंसों के आठ नस्लों के नाम। क्या आप यहाँ क्या पूछा है, भारत में पाई जा सॉरी पाली जाने वाली पाली जाने वाली भैंस की आठ नस्लों के नाम। तो यहाँ पर पहली है मुर्रा, आप सभी ने सुना होगा, दूसरा सुरती, तीसरा है जाफराबादी, जफराबादी, मेहसाना, भदावरी, नीली, तराई, नागपुरी और ठोंडा आदि। तो आप जो आपको यहाँ पर चार तो याद कर लेना, ठीक है। आठ नहीं याद करो, नौ नहीं याद करो, लेकिन चार तैयार कर लीजिएगा, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर क्या पूछा है, भैंसों की पांच उत्तम नस्लों के नाम, जैसे कि ऊपर बता चुका हूँ, मुर्रा, सुरती, जफराबादी, भदवारी, ये तो ऊपर बता चुका हूँ। आपको यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन तैयार करना है, कौन सा है, दुग्ध उत्पादन की दृष्टि से सर्वाधिक उपयुक्त भैंस की नस्ल एवं उसके कुछ उपाय क्या है, कुछ क्या होता है, गुण बताइए, ठीक है। तो दुग्ध उत्पादन की दृष्टि से सर्वाधिक उपयुक्त भैंस की नस्ल कौन सी है, मुर्रा। जो मुर्रा नस्ल होती है ना, वो दुग्ध उत्पादन की दृष्टि से सर्वाधिक उपयोग होती है, ठीक है। और मुर्रा नस्ल की भैंसों के अयन सुविकसित, उभरी एवं सुस्पष्ट दुग्ध सिराव वाले होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर नागपुरी भैंसों के सींग कैसे होते हैं आप यहाँ पर देख सकते हो, एक बार पढ़ लोगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, पिछले साल भी पूछा गया था, क्या पूछा था, और ये वार्षिक में भी पूछा जाता है, क्या गाय के श्वसन अंगों के नाम या गाय के श्वसन तंत्रों के नाम लिखे। आपको पूछेगा गाय के श्वसन तंत्रों के नाम लिखे या कार्य लिखे, तो यहाँ पर दो कार्य याद कर लेना और यहाँ पर अंग याद करना। कौन कौन से, फेफड़ा, फुफ्फुस नाल, श्वास नाल, ग्रसनी और नासिका। और इनके कार्य की बात करें तो पहला कार्य क्या है, शरीर से विकार के रूप में निर्मित सी ओ टू को बाहर करना। दूसरा है क्या, शरीर के विभिन्न अंगों एवं श्वसनीय ऊतकों, श्वसनीय ऊतकों को ओ टू प्रदान करना। तो यहाँ पर चार दे रहा हूँ, उसमें से दो तैयार कर लीजिएगा। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो स्क्रीनशॉट लीजिए, नोट कर रहे हो तो बहुत ही अच्छी बात है। क्या करो, फोन को सामने रख दो, वीडियो को चालू करके फोन को सामने रख दो और यहाँ पर आपको एक कॉपी लेके बैठ जाओ, उसमें नोट करते जाओ। अगर परीक्षा देना उसमें टिक कर लो, ठीक है। जो आपके पास गाइड है, बुक है, तो उसमें टिक भी कर सकते हो, नहीं तो नोट करोगे तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। यहाँ पर आपको दूसरे वीडियो के चक्कर में मत रहना, और यहाँ पर जो बच्चे रियल पेपर के चक्कर में रहेंगे तो फिर तो फिर आपको क्या ही बोलूँ मैं फिर। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार कर देना है, गाय के किन्हीं आठ संस्थानों के नाम लिखिए। ये वाला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। कितने में पूछेगा, दो अंक, मतलब दो अंक के क्वेश्चन ही बता रहा हूँ मैं इसे तो, ठीक है। तो कौन कौन से, पाचन तंत्र, प्रजनन तंत्र, संस्थानों के नाम बोला है, श्वसन तंत्र, चौथा है रक्त परिसंचरण तंत्र, पांचवा है दुग्ध क्षरण तंत्र, कंकाल तंत्र, तंत्रिका तंत्र, अंतःस्रावी तंत्र, ठीक है। इसके बाद आपको मैं तीन अंक के क्वेश्चन बताऊंगा, फिर आपको चार और पाँच अंक के क्वेश्चन एक साथ बताऊंगा और लास्ट में एक वीडियो आएगी उसमें आपको ऑब्जेक्टिव बताऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये दोनों तैयार करना, कौन कौन से सांड के नर जन तंत्र के विभिन्न अंगों के नाम लिखिए और ये गाय के पाचन तंत्र के विभिन्न भागों के नाम लिखिए। एक एक भाग पर पढ़ोगे तो याद हो जाएगा, ज़्यादा यहाँ पर रटना नहीं है। यहाँ पर आप कितनी ज़्यादा थ्योरी नहीं की सर बहुत बड़ा है हम कैसे याद करेंगे, इतना कोई यहाँ पर रॉकेट साइंस तो है नहीं, बस एक बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा, ठीक है। ज़्यादा घबराना नहीं है, तैयारी करो, टाइम है अभी, ठीक है। फिर अब जो नेक्स्ट चैप्टर उसमें से ये वाला क्वेश्चन तैयार कर देना है, जुगली की क्रिया से आप क्या समझते हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो नंबर में पूछ सकता है, ठीक है। आपको तैयार करना है, अभी से अगर तैयारी करोगे तो वार्षिक की तैयारी हो जाएगी, अच्छे से तैयारी करोगे तो फिर आपकी ट्वेल्थ की भी तैयारी हो जाएगी। ट्वेल्थ का भी बहुत यहाँ पर इलेवेंथ तो हो जाएगी, ट्वेल्थ में लैपटॉप वैपटॉप लेना है कि नहीं, स्कूटी भी मिलती है अब तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, गाय के अमाशय के चार भागों के नाम, भागों के नाम याद कर लेना है, आप कार्य मत करना। कौन कौन से, रुमेन, रेटिकुलम, ओमेसम और एबोसम, ये क्या है, एबोमेसम, ठीक है, तैयार कर लेना।
उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो कृत्रिम गर्भाधान का जो दो, और हाँ इससे पहले मैं आपको सिलेबस बता चुका हूँ, त्रैमासिक का आपको कितना सिलेबस है, मतलब कितने चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं, मतलब कौन कौन से चैप्टर से क्वेश्चन पूछा रहे हैं, यूनिट्स बताया था, इकाई बताया, बता चुका हूँ। वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, अभी मत देखना, इस वीडियो के बाद जाकर देखना, ठीक है, वरना अभी भग जाओगे। यहाँ पर क्वेश्चन देखो पहले क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कृत्रिम गर्भाधान के दो उद्देश्य, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले साल भी पूछा था, वार्षिक में पूछा था, अर्धवार्षिक में भी पूछेगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है, कृत्रिम गर्भाधान के दो उद्देश्य लिख लिए, और ये वाला जो चैप्टर है ना कृत्रिम गर्भाधान, उसमें से दो नंबर के चार क्वेश्चन आएंगे, मतलब उसमें से दो करना है, ठीक है, चार नंबर तो इसी से आने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पहला उद्देश्य क्या है, उत्तम नस्ल के सांडों का चयन कर पशु नस्ल का सुधार करना, ठीक है। दूसरा क्या, उत्तम नस्ल के सांडों से प्राप्त तथा संरक्षित वीर्य द्वारा गायों को गर्भित कराकर गाय या सांडों को गर्भित करने में लगे ढुलाई खर्च को बचाना। तीसरा पशु प्रजनन क्षमता बढ़ाना। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन वाला भी इंपॉर्टेंट है, वीर्य तनुकारक के कोई दो उदाहरण लिखिए, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो, फटाफट क्वेश्चन बताते जा रहा हूँ, नोट करते जाओ, और ये चारों क्वेश्चन को भी एक बार पढ़ लीजिए। जैसे यहाँ पर लास्ट वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, गाय की चार विदेशी नस्लों के नाम लिखिए, ठीक है, या अभी जेबू गाय से क्या तो पढ़ लेना, एक एक बार पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये वाले क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कृत्रिम गर्भाधान की परिभाषा, और ये जो तीनों क्वेश्चन है, कृत्रिम गर्भाधान विधि के कोई दो प्रमुख लाभ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आएगा हंड्रेड परसेंट आएगा, ठीक है। कृत्रिम गर्भाधान के किन्हीं दो दोषों को लिखिए, इंपॉर्टेंट है, आएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कृत्रिम योनि के उपयोग के मतलब उपयोग के दो लाभ लिखिए, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। सरल तो है यार, एक बार पढ़ोगे याद हो जाएगा, दो बार वीडियो, अब अगर नोट भी नहीं कर रहे हो तो दो बार वीडियो देख लो और पढ़ लो, यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लो, याद हो जाएगा, ठीक है, घबराना नहीं है। फिर ये वाला क्वेश्चन भी तैयार कर देना, वेरियस सेचिंग के लिए दो विधियों के नाम लिखिए। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन ये वाला भी तैयार कर लीजिए, विधियाँ बताना है, ठीक है। उसके बाद आपका जो आठवां चैप्टर है कौन सा, भ्रूण प्रत्यारोपण, ये वाला क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट इस चैप्टर से पूछेगा। भ्रूण प्रत्यारोपण के दो लाभ पूछेगा या दो गुण पूछेगा या दो हानि पूछेगा, वो भी बता रहा हूँ, ये हंड्रेड परसेंट पूछेगा। यहाँ पर मैं बता रहा हूँ ना, ये वाला क्वेश्चन तो तैयार कर ही लेना, ठीक है, बाकी सभी तैयार करना है, जो इंपॉर्टेंट है वही बता रहा हूँ, जैसे कहीं वो नहीं बता रहा कि मैं वीडियो मतलब खींच रहा हूँ, वीडियो को खींच नहीं रहा हूँ, जितने भी यहाँ पर आपको क्वेश्चन है ना वो बता रहा हूँ। अब वीडियो अगर खींचना रहता तो मैं यहाँ पर समझाने बैठ जाता हूँ, मैं अब मैं सोच रहा हूँ कि आपके पास टाइम नहीं है, समझाएंगे हम बाद में, अभी त्रैमासिक के आप पेपर दे दो, बाद में आराम से समझाऊंगा, ठीक है। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे कि ऊपर लाभ बता दिया हूँ, अब लाभ है तो हानि तो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, ठीक है, पता है ना आपको। फिर यहाँ पर लाभ के साथ हानि भी याद करना है, सॉरी कमियाँ या हानि जो भी हो, ठीक है, अवगुण हो गया, ठीक है। तो ऊपर गुण बता चुका हूँ, अब अवगुण बता रहा हूँ, मतलब हानि कमी जो है, ठीक है, तैयार कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पर जो सर आप बताते रहो भ्रूण प्रत्यारोपण क्या है, पहले समझाते तो क्या है ये जरा हो गया, ये भ्रूण प्रत्यारोपण से आप क्या समझते हो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, ये वाला क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कभी कभी, ठीक है, तो तैयार कर लीजिएगा, एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये भ्रूण हिमीकरण विधि क्या है ये भी एक बार पढ़ सकते हो। फिर आपका जो फर्स्ट चैप्टर क्या है, पशुपालन क्या है, इसके दो लाभ लिखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पढ़ लीजिए। क्या है, आर्थिक उद्देश्य से पशु पालने की वैज्ञानिक विधि पशुपालन कहलाती है, ठीक है, आर्थिक उद्देश्य, ठीक है।
तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, ठीक है, कि इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। ये वार्षिक, अर्धवार्षिक, त्रैमासिक जितनी भी आपकी यहाँ पर अगर, अगर आपका pashupalan ka paper है, 11वीं का अगर pashupalan ka paper है तो ये वाला क्वेश्चन पूछा ही जाता है। क्या क्वेश्चन है? भारत में पशुओं की हीन दशा के कारण लिखिए। पिछले मैं चार पाँच साल से पढ़ा रहा हूँ बच्चों को और ये वाला क्वेश्चन आता ही है। क्या आता है? भारत में पशुओं की हीन दशा के कारण लिखिए कोई तीन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो भारत में पशुओं की हीन दशा के कारण निम्नलिखित है। आपको यहाँ पर चार बता रहा हूँ, उसमें से तीन तैयार कर जाना है। पहला क्या, एक बार अच्छे से यहाँ पर अगर आपके पास, यहाँ पर मैं अच्छे से एक बात बताता हूँ, अगर आप, आप यहाँ पर एक नोटबुक ले लीजिए, आपकी एक कॉपी निकाल लो और उसमें यहाँ पर मैं जितने भी क्वेश्चन बताता हूँ उन्हें नोट कर लो, ठीक है। कॉपी में नोट करोगे तो बहुत अच्छी बात रहेगी। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन का आंसर क्या है, अच्छे चारे एवं पौष्टिक तत्वों की कमी, ठीक है। भारत में पशुओं की हीनदशा के कारण मतलब क्या है, अच्छे चारे एवं पौष्टिक तत्वों की कमी। दूसरा स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी एवं रोगों के उपचार की अपेक्षा, और तीसरा नस्ल सुधार संबंधी जागरूकता की कमी, और तो चौथा क्या है, अनुपयोगी पशुओं की अधिकता, ठीक है। तो भारत में पशुओं की हीनदशा के कारण लिखिए हंड्रेड परसेंट इस क्वेश्चन को तो छोड़ना ही नहीं, ये वाला तैयार करके जाना है। और इसके अथवा में पूछ सकता है क्या, अगर वो वाला ये वाला क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट पूछेगा, लेकिन इसके अथवा में अधिकतर ये वाला क्वेश्चन पूछता है। क्या पूछता है, फार्म पर पशु पालने की कोई दो उद्देश्य लिखिए। अगर आपके पास पिछले प्रीवियस पेपर है, आपके पास पिछले मतलब 11वीं के कौन कौन से भी पेपर है, तो उसमें देखिए कि ये दो क्वेश्चन आते ही है, अथवा में एक दूसरे में आता है। या तो पहला मैं जो बताऊँ भारत में पशुओं की हीनदशा के कारण बताए वो आएगा, या तो ये फार्म में पशु पालने के कोई दो उद्देश्य लिखिए, ये वाला क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट तीन नंबर तो पक्के ही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्या है, पहला, कई फार्म कृषि उत्पाद पशुओं के संतुलित भोजन के रूप में प्रयुक्त होने से सस्ती कीमत पर चारा मिलना, और दूसरा क्या, पशुओं के मल त्याग से बिना जैविक खाद कृषि उत्पादक के लिए फायदेमंद होता है। तो यहाँ पर आपको कितने तीन लिखना है, लेकिन यहाँ पर दो ही बताया है, तो आप इसको एक, एक उद्देश्य और कहीं से तैयार कर लीजिएगा, आपके पास पुस्तक है उसमें से लिख लीजिएगा, ठीक है। तो आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर आप यहाँ पर नोट करते हो तो अच्छी बात है, ठीक है। और यहाँ पर ध्यान से सुनिए, इससे पहले मैं आपको दो नंबर के क्वेश्चन बता चुका हूँ, उस वीडियो के लिए आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगी, लेकिन अभी नहीं देखना है, इस वीडियो के बाद जाकर देखिएगा। अभी ये वीडियो देख रहे हो तो इसको लास्ट तक देख लो, ठीक है। इसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर के लिए तैयार कर जाना, ये वाला क्वेश्चन पूछेगा आपको, भारतीय अर्थव्यवस्था में पशुओं के तीन महत्व लिखे। बस इसी प्रकार क्वेश्चन आएगा पेपर में, इसी प्रकार क्वेश्चन आएगा कि भारतीय अर्थव्यवस्था में पशुओं के तीन महत्व लिखे। तो यहाँ पर कौन कौन से यहाँ पर निम्नलिखित है। पहला है पशुओं से प्राप्त कच्चा माल जैसे कि दूध, मांस, ऊन, हड्डियां, चर्म को परिष्कृत करने के पश्चात उनसे विभिन्न बेशकीमती उत्पाद तैयार कर राष्ट्रीय आय में वृद्धि की जा सकती है, ठीक है। दूसरा, ग्रामीण क्षेत्रों में पशुधन से जुड़े उद्योग रोजगार सृजन में अहम योगदान देते हैं। तीसरा, भारतीय कृषि कम यांत्रिकी अतः अधिकांश कृषि कार्य पशुओं द्वारा संपन्न होते हैं, ठीक है। और चौथा क्या, पशुओं से प्राप्त जैविक खाद कृषि उत्पादन में वृद्धि करती है, ठीक है। तो यहाँ पर योगदान हो चुका है भारतीय अर्थव्यवस्था में पशुओं के तीन महत्व, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है उसमें से आपको ये तीन नंबर का क्वेश्चन पूछेगा। क्या पूछेगा, गाय एवं भैंस में मुख्य अंतर लिखिए। अब यहाँ पर गाय और भैंस में अंतर याद करना कौन सी भारी बात है, अब आसानी से याद कर लोगे। पहला क्या, गाय में कुबड़ पाया जाता है जबकि भैंस में यह नहीं पाया जाता है, मतलब अनुपस्थित होता है, मतलब कुबड़ नहीं पाया जाता है, ठीक है। बहुत ही सरल है, गाय में कुबड़ पाया जाता है, इसके विपरीत है उसमें भैंस में नहीं पाया जाता है। दूसरा, गाय के करद गाय के गर्दन में क्या है, गाय के गर्दन में गल कंबल मतलब झालर पाए जाते हैं, जबकि भैंस में गल कंबल नहीं होते, ठीक है। तीसरा क्या है, गाय का अधर वक्ष कम विकसित होता है, परंतु भैंस में यह अधिक विकसित होता है, ठीक है। चौथा क्या, गाय के सींग पतले एवं छोटे होते हैं, जबकि भैंस के सींग चौड़े, लंबे एवं काफी मजबूत होते हैं। बहुत ही सरल है और आएगा, ठीक है, पिछले साल पूछा गया था और यहाँ पर आप देख सकते हो, और ये इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस सभी जितनी भी एग्जाम होती है उसमें पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है भदवारी, यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, यहाँ पर मैं आपको विशेषता बताया जा रहा हूँ। यहाँ पर जैसे मैं बता रहा हूँ कि भदवारी भैंस की चार तीन विशेषता है, कितने, तीन नंबर का तो तीन विशेषता। लेकिन एक और क्वेश्चन है, क्या मुर्रा नस्ल की भैंस, तो यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भदवारी भैंस और मुर्रा भैंस में अंतर लिखे, तो आपको अगर इनकी विशेषता याद कर लोगे तो अंतर आसानी से लिख सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो भदवारी भैंस की अगर विशेषता की बात करें तो पहली विशेषता क्या है, इनकी चमड़ी का रंग तांबे जैसा, शरीर पर बाल बदा क्या है बादामी रंग के होते हैं, ठीक है। दूसरा, इनके सींग ठोस, चपटे, औसत मोटाई के तथा हंसिए के आकार के होते हैं। और तीसरा, इनके दूध में वसा की मात्रा सर्वाधिक होती है, कितनी होती है, तेरह परसेंट होती है, ठीक है। और चौथा, नर भैंसे कृषि कार्य के लिए उपयोगी होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये तो हो गया भदवारी भैंस की विशेषता, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद आपको क्वेश्चन पूछेगा मुर्रा भैंस, मतलब जो मुर्रा नस्ल की जो भैंस होती है ना उसकी विशेषता पूछेगा। और यहाँ पर अधिकतर पूछा जाता है कि भदवारी भैंस और मुर्रा भैंस में अंतर लिखिए, तो अब यहाँ पर विशेषता याद कर लोगे तो इसका यहाँ पर जैसे कि ऊपर यहाँ पर इसका अगर इसके शरीर की बात करें, क्वेश्चन मुर्रा नस्ल की भैंस की शरीर की बात करें तो शरीर का रंग काला एवं शाही होता है, माथे पूंछ क्या है, माथे पूंछ पैरों आदि पर सफेद धब्बे पाए जाते हैं। दूसरा, इनके सींग छोटे तथा इनमें हल्का घुमाव होता है। तीसरा, इनके अयन सुविकसित उभरी एवं दुग्ध शिरा सुस्पष्ट होती है। चौथा, इस नस्ल की भैंसी के सिर गर्दन छोटे तथा पिछला भाग चौड़ा होता है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। विशेषता याद कर लो, अंतर आराम से लिख लोगे, ठीक है। उसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार कर जाना, हमारे देश में भैंस पालना अधिक लाभदायक क्यों है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि हमारे देश में भैंस पालना अधिक लाभदायक क्यों है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके मतलब निम्नलिखित कारण है। पहला, हमारे देश में भैंस द्वारा दुग्ध उत्पादन का औसत गाय की अपेक्षा अधिक है, ठीक है। दूसरा, भैंस के दूध में वसा की मात्रा अधिक होने से यह क्या है, घी एवं खोआ उत्पादन के लिए अधिक उपयोगी होता है। तीसरा, भैंस विपरीत एवं कठिन परिस्थितियों में भी अच्छे परिणाम दे सकती है। नर भैंसें कृषि कार्य के लिए उपयोगी होती है, ठीक है। अब इसका लाभदायक क्यों है तो यहाँ पर कारण बता चुका हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक बार पढ़ोगे आसानी से याद हो जाएगा, तबाही मचा के आ जाना कल के पेपर में, ठीक है। फिर आपका जो लास्ट मतलब चैप्टर है उसमें से जो मतलब जो चैप्टर है उसमें से पशु प्रजनन वाला आपका जो चैप्टर उसमें से तीन नंबर का एक क्वेश्चन पूछेगा और ये वाला क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछेगा। क्या पूछेगा, तीन क्वेश्चन मतलब कितने, चार क्वेश्चन पूछेगा। और यहाँ पर जो क्वेश्चन बता रहा हूँ इनमें से कोई बाहर क्वेश्चन नहीं जा रहा है, ठीक है। क्या है, भारत में पशु प्रजनन की समस्या को बताए, तो यहाँ पर आप देख सकते हो भारत में पशु प्रजनन की समस्या निम्नलिखित है। पहला है पशु का गर्भपात होना तथा बार बार ऋतुमयी होना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर प्रजनन के लिए उत्तम सांडों का अभाव होना। तीसरा पशुओं का लंबे समय तक सूखा रहना। चौथा उच्च तकनीकी पर आधारित प्रयोगशाला का अभाव, प्रशिक्षित एवं अनुभवी कार्यकर्ता का अभाव। इतने भी यहाँ पर है मैं बता चुका हूँ, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नोट करोगे तो अच्छी बात है, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पर क्या है, इसके बाद तो ठीक है लास्ट क्वेश्चन है, क्या है पशु, क्या है ये संकरण क्या है, यहाँ पर उसका उत्तर यहाँ बता नहीं पाया हूँ, लेकिन अगर आप इसे नोट कर लिख लेना आपकी गाइड या पुस्तक उसमें कर लीजिएगा, ठीक है। पशु में संकरण के लाभ लिखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता रहता है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन है कौन सा है, पशु प्रजनन के तीन उद्देश्य, ठीक है। पहला उद्देश्य यहाँ पर स्क्रीनशॉट लीजिए, उत्तम पशु निर्माण, दूसरा है पशु समूह की उन्नति, तीसरा नियमित प्रजनन। तो यहाँ पर जो चार बता रहा हूँ उसमें से जो तीन अच्छे से आपको जो भी अच्छे से आसानी से याद हो जाए वो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपको सबसे पहला चार नंबर के तैयार करके जाना है। यहाँ पर फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए, यहाँ पर समझाने का भी टाइम नहीं है। पहला क्वेश्चन है अंतः प्रजनन और बाह्य प्रजनन में अंतर स्पष्ट कीजिए। और अधिकतर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि अंतः प्रजनन को समझाए, बाह्य प्रजनन को समझाए, तो यहाँ पर मैं अंतर दे रहा हूँ, फिर आप समझ जाएगा, ठीक है। अगर आप अंतर याद कर लोगे तो अंतः प्रजनन और बाह्य प्रजनन को समझ जाओगे, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट लीजिए पहला अंतर, ठीक है। यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेते जाइए फटाफट, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पर मैं आपको जितने भी क्वेश्चन बताता जा रहा हूँ उनका आप कॉपी में नोट कर सकते हो, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। इसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार कर जाना है, भारत में पशुपालन की आवश्यकताओं पर प्रकाश डालिए, मतलब भारत में पशुपालन की आवश्यकता क्यों है, ठीक है, प्रकाश डालना है। तो यहाँ पर छह पॉइंट दिए जो कि पूरी तरह से अच्छे से याद करके जाना है। चार नंबर का क्वेश्चन है, थोड़ा बड़ा लिखना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर ध्यान से सुनिए, इससे पहले मैं दो नंबर और तीन नंबर कवर करा चुका हूँ, तो उस वीडियो को भी, उन वीडियो को जरूर देखेगा। ये वीडियो पिछले साल, ये वाला क्वेश्चन पिछले साल पूछा गया था, इसलिए यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। पिछले साल ये त्रैमासिक परीक्षा में पूछा गया था, क्या पूछा था, भारतवर्ष में चारे की कमी होने के कोई चार कारण लिखिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी तैयार कर लीजिएगा, पिछले साल पूछा गया था, ठीक है। तो इसका आंसर आप ढूंढ लीजिएगा आपकी पुस्तक में। उसके बाद ये आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करके जाना है, गाय के मादा जनन अंगों के चार भागों के नाम और उनकी रचना लिखिए, जैसे कि पहला अंडाशय, गर्भाशय, नालिका, गर्भाशय, ग्रीवा, योनि। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। इसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार कर जाना है, मुर्रा नस्ल की भैंसों का वर्णन, मुर्रा नस्ल की भैंस का वर्णन लिखिए। तो यहाँ पर वर्णन किया गया है। अब इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए और नोट कर लीजिए और इसको तैयार करके चले जाना। पाँच नंबर का क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, शाही, साहीवाल, मतलब जो साहीवाल की जो नस्ल की गाय होती है उसकी उत्पत्ति, उपयोगिता और विशेषता, इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बनते हैं, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। जैसे कि यहाँ पर पूछा जाता है कि शाही जो क्या है, साहीवाल गायों की उत्पत्ति मूलतः पाकिस्तान के, यहाँ पर पूछा जाता है कि साहीवाल गायों की उत्पत्ति किस देश में होती है, तो पाकिस्तान के क्या है, मांटगोमेरी जिले में, ठीक है, तो पाकिस्तान देश में, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। उपयोगिता की बात करें तो यहाँ पर दिया है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, इन क्वेश्चनों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पर स्क्रीनशॉट दिया है तो आप फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, अच्छे बछड़े देने वाले गाय की चार भारतीय नस्लों के विषय में संक्षिप्त विवरण कीजिए। तो यहाँ पर दिया है, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए भी फटाफट, यहाँ पर आप समझाने का टाइम नहीं है, यहाँ पर चार पाँच दिया और जो भी इतने दिया आप स्क्रीनशॉट लीजिए और तैयारी कीजिए, फटाफट एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो इतने क्वेश्चन आपको आपके पेपर के लिए पढ़कर जाना है, ठीक है। तो अगर आप इसका PDF डाउनलोड करना चाहते हो तो आप Telegram Channel पर जाकर डाउनलोड कर सकते हो। Telegram Channel की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों इसका जो PDF मैंने Telegram Channel पर दे दिया है, तो जाइए वो Telegram Channel को PDF Telegram Channel पर जाकर Telegram Channel को ज्वाइन कर लो, इसका जो PDF डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है।
इसके अलावा कोई डाउट या question हो तो हम Instagram पर आकर डीएम कर सकते हो। Instagram की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और यहाँ पर अगर अभी तक आपने इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर नहीं किया तो शेयर करिए, जिससे आपका दोस्त भी इस वीडियो को देख सके और त्रैमासिक परीक्षा की तैयारी कर सके, ठीक है। तो बाकी अभी के लिए इतना ही, मिलते वीडियो में, जय हिंद।